Hello friends, Rail Life edu में आपका स्वागत है। आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज मैं आप लोग के लिए वीडियो लेके आया हूँ, फ़र्स्ट सैलरी कितनी थी और जो फ़र्स्ट सैलरी होती है वो कितने टाइम में मिलती है आपको। यानी अगर आप ज्वाइनिंग करते हैं, ज्वाइनिंग के कितने टाइम बाद आपकी पहली सैलरी आपके अकाउंट में आती है और सैलरी के लिए क्या-क्या करना पड़ता है और कितनी सैलरी आपके अकाउंट में क्रेडिट होती है। तो मैं पूरा अपना एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर करूँगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मेरी जो ज्वाइनिंग थी वो इज्जत नगर में हुई थी। बाईस अगस्त 2019 को मेरी ज्वाइनिंग हुई थी। तो 22 अगस्त के बाद मैं, मुझे अपना स्टेशन मिल गया था। तो स्टेशन में मुझे 25 तारीख को, 25 तारीख को मुझे वहाँ से स्पेयर किया गया ट्रेनिंग के लिए। एक मेमो बनाया जाता है स्टेशन से ट्रेनिंग सेंटर के लिए। तो ट्रेनिंग सेंटर भी इज्जत नगर में ही है हमारा डिवीज़न का, तो ऑपरेटिंग का। तो वहाँ मुझे भेजा गया मेमो बना। तो मुझे स्टार्टिंग में पता नहीं था कि मेरी ट्रेनिंग कितने दिन की होने वाली है। तो फ़िलहाल मुझे वहाँ भेजा गया। तो 22 अगस्त के बाद 25 अगस्त में जब मैंने वहाँ रिपोर्टिंग करी तो उसके दूसरे दिन फिर ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई थी। तो ट्रेनिंग स्टार्ट होने के बाद आ, आ, समझ सकते हैं अगस्त का आ, महीना और सितंबर पूरा महीना और अक्टूबर छः तक का मेरी ट्रेनिंग हुई। यानी मुझे छः तारीख से छः तारीख को वहाँ से स्पेयर कर दिया गया ट्रेनिंग से कि आपकी ट्रेनिंग पूरी हो गई है। और एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद एक एग्ज़ाम होता है ट्रेनिंग के बाद आपका, आ, वो आपसे लिया जाता है, आपका एग्ज़ाम होता है ट्रेनिंग के बाद, वो मैंने क्वालिफ क्वालिफाई कर दिया था। और उसके बाद मुझे एक मेमो बना के वहाँ से दे दिया था सर्टिफिकेट जैसा कि आप ट्रेनिंग में पास हो गए हैं और आप अपनी और इतने दिन आपने ट्रेनिंग करी, यहाँ तो पूरा उसका बायोडाटा होता है। तो वो आपके काम भी आता है बाद में जब आप लोग ट्रेनिंग का पैसा लेते हैं तो ट्रेनिंग का जब पैसा लेने की बारी आती है तब वो मेमो काम आता है जो वहाँ से मिलता है ट्रेनिंग स्कूल से आपको आपको। तो मोटा मोटा मेरा जो अंदाज़ा है वो करीबन छत्तीस सैंतीस दिन मैं ट्रेनिंग में रहा वहाँ। तो इतना मैं ट्रेनिंग में रहा। तो ये ट्रेनिंग पीरियड मेरा वहाँ रहा। तो कंप्लीट ट्रेनिंग करके हम स्टेशन आ गए थे। तो स्टेशन अक्टूबर में आने के बाद तो जो हमारा रेलवे में जो सैलरी का जो हिसाब होता है, आप लोग को पहले मैं सैलरी का हिसाब बता देता हूँ। तो रेलवे में सैलरी का हिसाब पंद्रह से पंद्रह के बीच में चलता है, यानी महीने की पंद्रह तारीख से अगले महीने की पंद्रह तारीख के बीच में जाती है रिपोर्ट, यानी जो अटेंडेंस होती है। तो मेरी जो ज्वाइनिंग हुई थी आप समझ सकते हैं बाईस अगस्त को ज्वाइनिंग हुई थी। तो उससे पहले जो शीट थी, पेमेंट शीट थी, वो चले जा चुकी थी, क्योंकि पंद्रह तारीख में कंप्लीट हो गए, शीट चले जाती है। तो मैं बाईस अगस्त में तो तो अगस्त वाली तो शीट शीट मेरी जा नहीं पाई क्योंकि मेरी ज्वाइनिंग शीट के बाद हुई थी। लेकिन सितंबर पूरा महीना मेरा ट्रेनिंग में रहा मैं। तो फिर जब सितंबर वाली माह की जो सीट आई तो पंद्रह तारीख को मेरा नाम उसमें लिख के भेजा गया। तो मुझे जो सैलरी मिली वो मेरी सैलरी क्रेडिट हुई मेरे अकाउंट में। आ, मुझे आज भी याद है ट्वेंटी सेवन्थ सितंबर को मेरे अकाउंट में सैलरी आ गई थी। सुबह दस बजे आ गई थी क्योंकि दो दिन दिन बाद बैंक बंद थे उसके बाद तो वो सत्ताईस को ही आ गई थी उस बार। तो सत्ताईस को मेरे अकाउंट में सैलरी आ गई थी। तो जो मेरी पहली सैलरी मेरे जो अकाउंट में आई थी वो मैं आप लोग को बता देता हूँ। तो करीबन उनतीस हज़ार रुपये के आसपास मेरी पहली सैलरी बनी थी। आ, क्योंकि उसमें मेरा जो ड्रेस अलाउंस था यानी जो मेरे यूनिफॉर्म मुझे जो ख़रीदनी थी ड्रेस यानी वर्दी उसका भी पैसा लग के आया था पाँच हज़ार रुपये। तो इस वजह से मेरी जो सैलरी थी वो उस महीने की उनतीस हज़ार कुछ रुपये आई थी। जो पहले महीने की जो मेरी सैलरी थी उनतीस हज़ार रुपये थी। उसके बाद फिर मैं जब स्टेशन आ गया था तो वो जो ट्रेनिंग का मेरा पैसा था उसको मैंने किस तरीके से लिया वो मैं आपको बताता हूँ। तो ट्रेनिंग का पैसा लेने के लिए आपको जो मेमो वहाँ से मिलता है, यानी थर्टी सेवन डेज़ का जो मेरा ट्रेनिंग पीरियड का जो पैसा मुझे पूरा मिलना था तो एक दिन का जो ट्रेनिंग का पैसा होता है वो पाँच सौ रुपये मिलता है। तो thirty seven into five hundred कर लीजिए, उतने पैसे आपके बन जाते हैं। तो एक फॉर्म होता है वो आपको भरना पड़ता है, उसमें आपको पूरा लिखना पड़ता है कि आप आ, कितने दिन वहाँ रहे और कितनी आपकी छुट्टियाँ थी, आपने कोई छुट्टी करी बीच में, तो छुट्टी कितनी ली आपने ट्रेनिंग टाइम पे। तो मैंने एक सी एल ली थी ट्रेनिंग टाइम पे, क्योंकि मेरी दादी एक्सपायर हो गई थी उस दिन, तो मुझे लेनी पड़ी सी एल। तो इस वजह से मेरी एक सी एल एक सी एल उसमें लग गई थी। और बाकी रही जो भी जितना भी मैंने ट्रेनिंग किया यानी छत्तीस दिन, तो उसका मेरा बना पैसा। तो एक फॉर्म भर के दिया, उस पर मैंने जो मेमो मुझे मिली थी, मैंने कहा था कि मुझे एक मेमो दिया गया था वहाँ से, आपने इतने दिन यहाँ रहे, इतना आपने ट्रेनिंग किया, ये ये काम किया, तो उसकी मैंने फ़ोटो कॉपी भी लगाई थी उसके साथ ही अटैच करके, तो उसको मैंने जमा कर दिया और अपने स्टेशन से मोहर लगवा के अपने जो टी आई हैं, हमारे जो अधिकारी होते हैं, उस उनके पास मैंने जमा कर दिया था। तो उसका जो पैसा मेरे को लग के आया वो पैसा मुझे नवंबर में लग के आया, तो करीबन एक दो दो महीने का टाइम लग गया था उसमें। तो नवंबर में वो लग के आया पैसा, तो अक्टूबर वाले महीने में लग लग के नहीं आया, नवंबर वाले में लग के आया। तो उसका जो पैसा मेरा बना, तो आप इसको इंटू कर सकते हैं, तो उतना पैसा मेरा बना।
तो करीबन जो ट्रेनिंग का पैसा बना वो अट्ठारह हज़ार बना तो टोटल पैसे जो अट्ठारह हज़ार बने। तो ये अगले जो नवंबर वाली जो सैलरी थी उसके साथ ही लग के आ गया था। तो नवंबर वाली सैलरी मेरी उस बार में फोर्टी थाउज़ेंड प्लस बन गई थी, यानी चालीस हज़ार प्लस बन गई थी इसको ऐड करके। तो आप लोग को ट्रेनिंग का पैसा अलग से मिलता है और ट्रेनिंग का पैसा अलग से बनता है आपका उस सैलरी के साथ। सैलरी तो मिलती मिलती है, प्लस आपको ट्रेनिंग का भी पैसा अलग मिलता है रेलवे में। तो ये बड़ा फ़ायदा है पहली सैलरी का। और पहली सैलरी अकाउंट में आपको तो को देने के लिए अकाउंट में अगर आपको सैलरी लेनी है तो आप लोग को अपना डिवीज़न में आप लोग को देना पड़ता है, बैंक अकाउंट देना पड़ता है, जिस जो बैंक अकाउंट में आपने सैलरी लेनी है वो देना पड़ता है, पैन कार्ड देना पड़ता है और उसके साथ फ़ोटो लगानी पड़ती हैं और थोड़ा बहुत फॉर्मेलिटी आपको वहीं करनी पड़ती हैं डिवीज़न में, तो वो आपके अकाउंट आपके उसमें ऐड हो जाता है। तो ज़्यादातर बच्चे एसबीआई का अकाउंट लगाते हैं, तो सैलरी के लिए मुझे अलग से खाता खुलाना पड़ा एसबीआई का। तो वैसे मेरे पास एक खाता था, लेकिन वो मैंने एसबीआई का अलग सैलरी अकाउंट खुलाया कि ताकि सैलरी उसी अकाउंट में आए, तो एसबीआई का मुझे लेना अकाउंट खुलाना पड़ा, तो वो अकाउंट मैंने उधर दिया। तो ज़्यादातर बच्चों ने एसबीआई का ही दिया था, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जब पैनल आया तो पैनल में जब ज्वाइनिंग हुई तो ज्वाइनिंग के वक्त उन लोगों ने कह दिया था कि आप लोग कोई भी अकाउंट दे सकते हैं जिसमें आप लोग को सैलरी चाहिए होती है। तो पहले सैलरी इस तरीके से अकाउंट में क्रेडिट होती है, ट्रेनिंग का पैसा अलग से अकाउंट में क्रेडिट होता है। तो बाकी एक्सपीरियंस जो सैलरी के बाद का था, पहले सैलरी के बाद बहुत सारी चीज़ें हुई, कपड़े शॉपिंग और पार्टी वार्टी जो दोस्तों का जो खर्चा होता है, प्लस घर पे जो थोड़ा बहुत खर्चा और बाकी अपना जो सामान वामान लेना था वो ले लिया, जो ज़रूरत की चीज़ें थी वो कर लिया, बाकी कपड़े ड्रेस ये सब बना के। तो हाँ, बहुत फर्स्ट सैलरी की बहुत सारी यादें हैं। तो कभी नेक्स्ट इसका एक भी वीडियो बनाऊंगा व्लॉग के तौर पे, तो आप लोग को बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ें खरीदी, पूरी चीज़ें दिखाऊंगा, खरीदी हुई अभी भी रखी हुई हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हुई फर्स्ट सैलरी की। I hope आप लोग को भी जल्दी जल्दी एग्ज़ाम हो और जल्दी ज्वाइनिंग मिले और आप भी अपना एक्सपीरियंस शेयर करो फर्स्ट सैलरी का। तो मिलते हैं आप लोगों से किसी नेक्स्ट ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस पे।